असलाम वेल्कुम एव्रिवेन आज वेल्कुम यू अल टो लेट्स राइज आज डेट है 6th of January 2023 और हमारा फर्स टॉपिक जो है वो है वाट इस वीरो वोर देखिये जो न्यूज में आया है वीरो वोर यह न्यू ओर्गनिजम जो है उसको डिसकवर किया गया है इसके बारे में डिसकस करते हैं जो फर्स नौन वीरो वोर है यह एक और्गनिजम है जो वाटर में रहता है ठीक है पानी में रहता है इसको हम प्लैंक्टन भी कह सकते हैं ठीक है a small plankton ठीच है that its viruses has been found, researchers claimed depetus of隻 research hair, microbiologist john d'i long इन्होंने claim किया है, that he discovered Vero War इसका नाप Vero War क्यों रखा गया है, कि जो animals क्या करते हैं कि flesh eat animal होते हैं, उनको हम कहते हैं Carry-vor good graphical shrimp मतलब ये वायरस को साहिता है इसका नाम रखा से होले है कर्ichtig तो यह एक है क्या है अप्ली मेंग भार्म तक यह स्वारे वायरस इल्ग गया है ज़्यादा डिजीजिंग कॉजिंग जहाँ होते हैं वाइरस इसलिए अगर हमें ऐसा कोई और्गनिजम मिल जाए जो क्या हो जो कंजूम करता हो वाइरस को तो बहुत सारी वाइरस के रिलेटिड प्राबलम है वो दूर हो सकती है अगर हम बात करें वाइरो वोर के तो यह है वाइरो वोर इसका अब देख सकते हैं यह structure है तो यह कहां रहता है पानी में रहता है और इसको आएए स्मॉल प्लैंक्टन भी कह सकते हैं यह था वाइरो वर के बारे में जो नियूडली डिसकवर्ड एक औरगनिजम है और एक इस दा वाइरस नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वह है इंडेंजर्ड एक्षिन एलेफंट हैस लास्ट मोस्ट अफ इस आप्टीमल है बिजेट इन नीलगिरी रिजर्व अगर हम नीलगिरी रिजर्व की बात करें तो वहां पे जो एलेफंट का हम देखें नमबर तो वह काफी जादा कम हो रहा है अब इसकी बहुत सारी वाजह है एक वज़ा है कि फैंसिंग करके उनका जो एरिया है उसको क्या कर दिया गया है कम कर दिया गया कि ये फैंसिंग है इसके अंडर खी जो तो इस सा जो श्रı के जो चांसें वह भी बहुत जादा बढ़ जाएंगे और जो इसे प्राइलम हो जाएगी इन से बाहर объяс जिसकी वज़ासे उनका एरिया प्रोटक्ट कर दिया गया उनको फैंसिंग कर दे गया तो बहार नहीं जा पाएंगे जिसकी वज़ासे जो ब्रीडिंग है सिरफ उसी एरिया में होगी इसके बाद डिजिजीज के चांस बर जाएंगे और इसके बाद जो फटीले डिरेट है इसकी बात करें जिसको कहा जाता है इसको कहा जाता है और यह सी इडिजा ऑनली लीविंग स्पीस आफ जीनिस एलिफस उसके बाद यह अगर कहा पाई जाती है तो यह पाई जाती है इन्डियन सॉब कॉंडिन स्वर्ण साट एस्ट एशिया उसके बाद नेपाल है नेपाल में उसके बाद सुमातरह में और बौरनी है इस यह वाली साइड में देखे तो बौरनी में पाई जाती है अगर हम बल्यूंट के इस लिजिज डिश आ आसरे मिला है यह स्वाइजि पिछले साथ से सतर सालों में ठीक है सिक्स्टी तू सिस्टी फाइफ एर्स में क्या हुआ है कि इन्होंने अपनी एट लीस्ट फिफ्टी परसेंट जो पॉपुलेशन है वह क्या है खोदी है इसलिए इनको रखा गया है कि हमारी जो इंडेजन लिस्ट है उसमें इसको रखा तर जया टाकर ठेखकांज करते हैं जो निल से जो निलग 있어 मुल्टेन है वहाँ पर जाते हैं फ्लक गार्ड आप to फस ए इंडिया जीडर बरस्त प्रोटेक्टेड चैरीश फॉर्स हें इंडिया जितने भी प्रोटेक्टिड फोरेस्ट एर्या सिलेंए उनमें सबसे जो ला यह अगरुम वन बहुंग shouting ऩिध न्शलव भी स्बंग है यह हमने Himpe Battle को में अधार का उनने भी लिया पहलों में क्यों अभट है यह ऐथ और की जो रख बहुनिंपायः थी पहले देखिए्क darle केरला तामिल नाडो और जो अपना करनाटका है ठीक है करनाटका केरला और तामिल नाडो के बीच में क्या है यह फैली हुए है अगर इसको हम देखें यह हैं हमारा निलगिरी बायोसफेर जिसाओ उसके बाद जो हमारा टापिक है वो है इनिवर्स्टी सीक्स रिमूवर अफ इंपोर्ट ड्यूटी और नैचरल रबर अभी हम यहां बात करेंगे नैचरल रबर की कि जो अभी प्रिजेंट टाइम में जो बेसिक ड्यूटी जो टैक्स है जो इंपोर्ट पे लगता है किसके नैचरल रबर के वो है जो बेसिक ड्यूटी है उसका अगर हम देखें तो बेसिक ड्यूटी कितनी है बेसिक ड्यूटी 25 परसेंट उसके बद एडिशनल ड्यूट ड्यूटी है वो कम की जाए क्या की जाए कम की जाए अब अगर हम डेटा उठा के देखें किसका डेटा जो है उनलेटी प्लाइटर्स अस्टेशिशन ऑफ सर्दन इंडिया तो एक पॉइंट एक लैक टैन जो है और अगर देखा जाए इस वाइट फिर फिर से फाइव मदब पांच लाग से जादा का जो माख है उसको टाच किया तो इतना जादा अगर इतने अमांट में इमपोर्ट हो रहा है नाचर दबर जो है तो फिर अगर पर घ्ब्र जो वाइगा तो बहुत बड़ा असर पड़ेगा इस पर जो लोग इंपोर्ट कर रहे है यह चीज़ तिया इसलिए गश्किया खिया गया है कि आप जो इंपोर्ट द्यूटी आप ला अब नेक्स जो एडिटोरिल है यह आज क्या हुआ है यह रिपीट हुआ है आज इसलिए हम इस पर दादर इसक्रिशन आज नहीं करेंगे अगर कोई फर्दर ऐसी निउस आएगी तो इसको हम इसके से डिसक्रिश करेंगे ठीक है कि जो अब धी करेंटली प्राइम निस्टर आए हैं वहां पर जो जिनको परजिशन के नाम से भी जाना जाता है तो जो उनके पहले प्रजिशन थे के पी ओली उनके काफी क्लोज है त अगर इसमें कोई डाउट है आप फिर से हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं तो आज की निऊस में इतना है अब हमें अपना क्योओ सेक्शन करते हैं हमारा फर्स्ट पोन है कि कउस्स्टन कंभ तक चलेंगे हमारे संडे तक तो मंडे से हम क्या करेंगे कि जोग्राफी या आप कह सकते हैं मेडिवल हिस्ट्री या एंचिन हिस्ट्री की कुछन जो हम स्टार्ट करतेंगे तो जो फर्स्ट हो एम दे फॉल्विंग के रिमोड गविनर फ्रॉम दे आफिस्ट तो आपने पढ़ा होगा किस स्टेट से सिमिलर है किस कब्र में से समस निक्री करने अब चैनल का यह slash के नाम से उसके और वुडियो को ज़्दे स्ब्सक्राइब करेंगे यह बात्व है